India's most awaited digital currency CBDC को RBI ने लॉन्च कर दिया है फर्स्ट ऑफ दिसंबर के दिन। और क्या ये एक INDIAN BITCOIN की तरह है या फिर क्या आप इसमें इन्वेस्ट करके कुछ पैसे कमा सकते हो? तो ये आपके सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो से मिल जाएंगे। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। और अगर आपने मेरे YouTube channel YASH TV को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप मेरा ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो आप YASH TV के फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो कर सकते हो। रिसेंटली RBI ने central bank digital currency को लॉन्च किया है, जिसे हम cbdc कह सकते हैं या फिर e-rupee कह सकते हैं। और यहाँ पर ये डिजिटल कैश की तरह होने वाला है। तो ये डिजिटल वर्जन ऑफ कैश होने वाला है जो कि टोकनाइज फॉर्म में होगा और ये regulated by RBI होने वाला है, क्योंकि RBI ही इसे इशू करने वाली है from the first of December. तो ये अभी पायलट प्रोजेक्ट पर चल रहा है। तो इसकी टेस्टिंग के लिए फर्स्ट फेज़ के अंदर RBI ने अराउंड चार बैंकों के साथ टाई अप किया है। तो यहाँ पर चार बैंक कौन सी है? तो सबसे पहला है यहाँ पर S B I, I C I C I bank, Yes bank and I D F C first bank. तो यहाँ पर फर्स्ट फेज़ में ये चार बैंकों से ही आपको ये सर्विसेज अवेलेबल होंगी और ये सिलेक्ट सिटीज़ में अवेलेबल होंगी। तो यहाँ पर Mumbai, Bengaluru, New Delhi and Bhubaneswar में ये सर्विसेज अवेलेबल होगी। और फिर सेकंड फेज़ में आगे चलकर इनका रोल आउट और ज़्यादा एक्सपांड हो सकता है। तो ये फ़िलहाल के लिए पायलट प्रोजेक्ट पर चल रहा है और इसके फुल रोल आउट के लिए थोड़ा टाइम लग सकता है। क्या digital rupee ये crypto currency है? वेल, ये कन्फ्यूजन सभी के मन में है कि ये crypto currency है लाइक बिटकॉइन। लेकिन मैं यहाँ पर आपको क्लैरिफाई कर देना चाहता हूँ कि e-rupee जो है ये crypto currency नहीं है और ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड बिल्कुल भी नहीं है। तो ये एक डिजिटल टोकन है जो कि regulated by RBI है। digital rupee ये एक डिजिटल टोकन है जो एक लीगल टेंडर है जिसकी वैल्यू ये नॉर्मल पेपर करेंसी की तरह है। सो digital rupee का इस्तेमाल आप कहीं पर भी कर सकते हो अपने ट्रांजैक्शंस करने के लिए। जब भी आप शॉपिंग करते हो तब आप शॉपकीपर को आपके पैसे डिजिटल टोकन्स के फॉर्म में पे कर सकते हो, जैसे आप यूपीआई पेमेंट करते हो अभी नॉर्मली। सो दोस्तों, digital rupee का ऐसा कुछ खास यूज़ केस फ़िलहाल के लिए नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट यहाँ पर इसके ऊपर काम कर रही है। दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट यहाँ पर बहुत लेट हुई है इस टेक्नोलॉजी को रोल आउट करने में, क्योंकि अगर ये इस टेक्नोलॉजी को नोटबंदी के समय लेकर आते तो इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो पाता और बहुत सारा काम ये आसान हो जाता। तो ये मुझे ऐसा लगता है कि अगर उस समय आ जाता 2016 में तो ये अभी तक यूपीआई से भी बड़ा हो सकता था। लेकिन अभी मार्केट में इतने बड़े-बड़े प्लेयर्स आ गए हैं पेमेंट सिस्टम में, तो यहाँ पर इस टेक्नोलॉजी को इन्हें बड़ा करने के लिए सबसे पहले तो पेटीएम, फ़ोनपे एंड जीपे जैसे प्लेयर्स का सहारा लेना पड़ेगा, तभी ये e-rupee को सक्सेसफुली यहाँ पर एक्सपांड कर पाएंगे और पूरी तरह से रोल आउट कर पाएंगे। सो दोस्तों, मुझे लगता है कि रिटेल के लिए फ़िलहाल इतना बड़ा यूज़ केस नहीं है digital rupee का। जितनी इनकी डिमांड है उतनी डिमांड्स यूपीआई फुलफिल कर रहा है और यहाँ पर काम अच्छे से हो जा रहा है। तो डिजिटल टोकन्स बाय करने के लिए मुझे तो कोई इंपॉर्टेंस नहीं लगता फ़िलहाल के लिए, लेकिन अगर इन फ्यूचर ऐसा हो सकता है कि इसमें इसका यूज़ केस ये एक्सपांड हो सकता है, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स बाय करने के लिए, बॉन्ड्स बाय करने के लिए, या फिर गवर्नमेंट एग्जाम्स की जो फ़ीस होती है वो पे करने के लिए आप digital currency का यूज़ कर पाओगे। सो यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ ही एंडलेस है, लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट किस स्पीड से इसकी एग्जीक्यूशन करती है ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। और आपको पता ही है कि गवर्नमेंट कितनी स्पीड से काम करती है। एक out of the box idea ये भी हो सकता है कि इंडियंस अपना खुद का एक crypto currency exchange सेटअप कर सकते हैं, जिसमें केवल इंडियन स्टार्टअप्स के टोकन्स एंड कॉइन्स लिस्टेड होंगे और यहाँ पर क्राउड फंडिंग की मदद से वो अपने बिजनेस के लिए पैसा रेज कर सकते हैं या फिर फॉरेन इन्वेस्टर्स इनके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं और इंडिया में और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ सकता है। और ये क्रिप्टो करेंसीज जो होंगी उन्हें बाय करने के लिए आप digital rupee का इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आप फ़िलहाल के लिए बाइनेंस के ऊपर USDT and BTC pair use करते हो, वैसे ही आप इंडियन crypto currency के लिए ये कर सकते हो। लेकिन ये केवल एक आइडिया है, इसे एग्जीक्यूट करने में बहुत मेहनत लगेगी और यहाँ पर ये मुझे लगता है कि आगे चलकर ज़रूर आएगा, शायद अभी कोई ना कोई इंडियन इसके ऊपर ज़रूर काम कर रहा होगा। सो दोस्तों, CBDC में अपॉर्चुनिटीज़ ही एंडलेस है, लेकिन किस प्रकार से इसका इस्तेमाल होता है और किस प्रकार से इसके एडवांटेजेस यूज़ किए जाते हैं ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो इंडिया में कुछ भी हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए मेरे चैनल को अब भी फॉलो करके रखिए।